तो दोस्तों सवगत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में दोस्तों मैं गोविन जै स्वाल दोस्तों आज हम यहां पर बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने YouTube चैनल के बैनर को लगा सकते हैं तो दोस्तों इसको लगाने के लिए सिंपली से चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और वहाँ पर हम सारी बातों को आसानी से जानते हैं तो दोस्तों फानली से माच चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और यहाँ पर हम चलते हैं अपने यूटूब पर YouTube पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक banner लगा हुआ है, उपर के तरफ, यानि की cover photo लगा हुआ है, तो इसको कैसे लगाया जाएगा, इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, तो सबसे पहले तो इस banner को आपको बनाना होगा, क्योंकि इसका एक size अपना अलग होता है, त के लिए मैं लिंक description में दे दूँगा एक वीडियो का वहां से आप देखकर बैनर को बना लीजेगा उसके बाद में हम चलेंगे अपने इस Chrome browser पर Chrome browser पर करेते हैं click जैसे यहां पर आप क्लिक करते हैं आपको यहां पर आकर search करना होगा click जैसे ही desktop site पर आप click करते हैं यहां पर एक नया page open होता है जो कि हो था YouTube का ही लेकिन यह desktop site पर open होता है तो यहां पर यह open हो रहा है और जैसे ही यह open हो जाता है मैं इसको थोड़ा सा करूँगा जूम जूम करने के बाद में कुछ इस साइड में आऊँगा ओपर यहां पर अगर आपके चैनल का logo नहीं दिखता है तो आपको यहां पर एक singin का option मिल जाएगा और उस singin के option पर करिएगा click क्लिक करने के बाद में अपना email और password वहां पर डाल दीजेगा तो उसके बाद में यहां पर जो आपका चैनल है यहां लोगो जो है वो आ जाएगा तो यहां पर मैं इस logo पर करता हूँ click और click करने के बाद में आपको यहां पर थर्ड नंबर पर YouTube Studio का option देख जाएगा इस YouTube Studio के option पर कर दीजेगा click जैसे ही आप यहां पर click करेंगे आपके सामने एक नया page open होगा जो की होगा YouTube Studio का तो यहां पर यह open हो रहा है तो फानले से open हो चुका है जैसे ही यहां पर यह open हुआ मैं इसको थोड़ा सा जूम करूंगा जूम करने के बाद में इस side आऊंगा और यहां पर आपको देखने पर यह branding का option देखेगा इस branding के option पर कर दीजेगा क्लिक करने के बाद में यहां पर आपको देखने को मिला है banner image का option और यहां से आपको upload करना होगा तो मैंने भी बताया कि आपको एक banner बना कर रखना होगा तो आप उस banner को बना लीजेगा link video के description में है वहां से देखकर तो यह यहां पर हम करते हैं इस upload के action पर click करते हैं तो यहां पर आपका यहां पर यह गलरी खुल जाता हे और यहां बहुत सारे image आपके आ जाते हैं तो चुकि मैंने अभी banner banner बना कर नहीं रकिए गांus यहां पर फर्सट वाले पर click कर देता हूँ तो इस पर click कर दिया उसके ben에 हम इस प्रकार से लेकिन ये बैनर हमने बना कर नहीं रखा हुआ था ये बैनर के साइज का नहीं है बैनर का साइज का हमको बनाना होगा यानि कि आप पहले से एक बैनर बना कर रखे होंगे उस बैनर पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका इस वाले खाने में ये पूरा का पू जैसे ही आप इस done के option पर कर देते NICK og तो यहां पर जो यह done हो начatा है है और यह पर आपका banner अभी यह आ चुका है देखला देखली जीए यहां पर banner आ जाने के बाद में上गल इस हो पर यहांig समय आईएगा और jetzt publish न यहांँ पर पडिएगा क्लिक और आपका जो banner है वो लग जाएगा लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान यही देना है कि आपको पहले से banner बना कर रखना है उसका size यहाँ पर अलग होता है तो कैसे बना जाएगा उसका link description में है जाओ और देखो और banner को बना कर तयार कर लो तो दोस्तों अमीद करता हूँ यह वीडियो अब सभी को अच्छे लेगी होगी वीडियो अच्छे लेगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्ते आप नए है हमारे चैनल पर तो चैनल को subscribe करकर प्रेस कर लिजे बेल आइकन को जिससे की आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे तो दोस्तों बस यहीं पर दीजे इजाजत जैं हिंद वंदे मातराम